जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 9 जून और 10 जून 2023 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, आपके जीवन में इन दो दिनों में किस तरह के बदलाव आने वाले हैं, किस तरह के परिवर्तन होने वाले हैं, आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ कि ग्रहों की युति का, बनने वाले योगों का, नक्षत्रों का प्रभाव कैसे आपकी दिनचर्या को प्रभावित करेगा, शिक्षा कैसी होगी, व्यापार कैसा होगा, करियर कैसा रहेगा, आपका दाम्पत्य जीवन, आपका प्रेम जीवन, हर एक चीज के बारे में। तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आप आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और जुड़ जाएं चैनल के साथ। यहाँ आपको अपनी राशि से जुड़ी हुई हर एक जानकारी समय समय पर प्राप्त होती रहती है। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के ग्रह नक्षत्रों के बारे में, योगों के बारे में जान लेते हैं। 9 जून का जो दिन है ये शुक्रवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है। घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा इस दिन। ये नक्षत्र अच्छा है और ये शुभ कार्यों के लिए श्रेष्ठ माना जाता है। वैधृति नाम का योग बनेगा। ये योग बहुत अच्छा नहीं माना जाता। चंद्रमा शनि की राशि मकर राशि में है, लेकिन सुबह को ही राशि बदलकर शनि की दूसरी राशि कुंभ राशि में आ जाएंगे, जहां शनि मौजूद हैं। तो शनि के साथ चंद्र की युति हो जाएगी। और सूर्य वृषभ राशि में है, बुध के साथ युति कर रहे हैं और कर्क राशि में शुक्र और मंगल की युति है। इस तरह से एक एक राशि में दो दो ग्रहों की युति है, तो छह ग्रह तीन राशियों में मौजूद हैं। रवि योग इस दिन बनेगा। अब अगर 10 जून की बात करें तो ये शनिवार का दिन है। कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है। शतभिषा नक्षत्र अच्छा नक्षत्र है और इस दिन दोपहर से प्रीति नाम का योग बनेगा, जिसके स्वामी भगवान विष्णु हैं और ये योग अच्छा होता है। चंद्रमा कुंभ राशि में शनि के साथ होती है। सूर्य वृषभ राशि मृगशिरा नक्षत्र में और रवि योग भी इस दिन बनने वाला है। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर चलिए जान लेते हैं कि कैसा इन ग्रहों का, नक्षत्रों का, योगों का प्रभाव आपकी दिनचर्या को प्रभावित करेगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी 9 जून के बारे में कि 9 जून का दिन आपके लिए कैसा होने वाला है। तो एक तो इस दिन आपको थोड़ी एनर्जी आपको कम देखने को मिल सकती है या स्वास्थ्य आपका थोड़ा ढीला रह सकता है, तो स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखें। और ऐसा हो सकता है कि छोटी छोटी बातों पर आप झुंझला जाएं, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा। लेकिन जैसे जैसे दिन आगे चढ़ेगा वैसे वैसे आपकी स्थितियों में सुधार होता जाएगा और साथ में वित्तीय तौर पर भी आपका सुधार होता रहेगा। अगर हम स्वास्थ्य को छोड़ें तो बाकी सारी चीज़ें आपके लिए आज बहुत अच्छी होने वाली हैं। फिर चाहे आप धन संपत्ति को ले लो, व्यवसाय को ले लो, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, हर एक चीज़ अच्छा रहेगा। आप में से आज कुछ लोग घरेलू सामान खरीद सकते हैं या फिर कुछ गहने वगैरह खरीद सकते हैं। इसके अलावा चीज़ों को बहुत गहराई से महसूस कर पाएंगे और कोई कीमती बात, कोई कीमती चीज़ आपके हाथ लग सकती है जो आपके बेहद काम आएगी और जो आपके साथ समय है उस समय का आप सदुपयोग कर पाएंगे। धन संपत्ति के मामले में आज का दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। आप अपने कामकाज को पूरे मन लगाकर करेंगे और अपने कामकाज से आपको बेहद खुशी भी होगी। प्रेम जीवन के मामले में भी आज का दिन बेहद अच्छा रहेगा। किसी काम की वजह से थोड़ी भागदौड़ हो सकती है और कुछ खरीदारी का योग है तो खर्चे भी आज बढ़ सकते हैं, लेकिन इस राशि के लोगों को आज कुछ नया काम सीखने का अवसर मिल सकता है जिससे आपको लाभ होगा। आप किसी आ, कुछ लोगों से अच्छा व्यवहार बनाकर रखेंगे तो जब ज़रूरत होगी तब वो आपके काम आ सकते हैं। घर में कोई मेहमान आ सकता है, किसी मेहमान के आने से माहौल खुशनुमा बन जाएगा। आपके साथ आज सब कुछ अच्छा होगा और सिंह राशि के लोगों के लिए आज वैवाहिक जीवन बेहद अच्छा बना हुआ है। कहते हैं रिश्ते ऊपर स्वर्ग में बनते हैं और ये वाकई में आज आप आपके साथ ये प्रूव होने वाला है। आज अपना जो आपके पास जो समय है उसका सही तरीके से आप इस्तेमाल करें। कुछ ऐसी चीज़ों के लिए आप कर सकते हैं जिन्हें आप काफ़ी समय से करना चाह रहे थे, तो आपको उसकी बेहद खुशी भी होगी। बात की जाए अगर इस दिन के शुभ रंग की और शुभ समय की, तो हरा रंग बहुत अच्छा रहेगा इस दिन के लिए आपके लिए। और समय की अगर बात की जाए तो दोपहर दो एक बजे से और तीन बजे तक का समय आपके लिए बहुत अच्छा है। आज आपका जो दृष्टिकोण है ना वो बहुत स्पष्ट रहेगा, क्योंकि चंद्रमा की जो स्थिति है वो कुंभ राशि में है और शनि वहां मौजूद हैं। दृष्टिकोण स्पष्ट होगा, चीजों को अच्छे तरीके से देखेंगे, क्या आपको करना है ये आपको पता होगा। आसपास के लोग काफी सपोर्टिव रहेंगे और कॉन्फिडेंट रहेंगे आप अपने काम को लेकर। लेकिन एक चीज ध्यान रखें, किसी भी काम को अधूरा बिल्कुल ना छोड़ें। काम जब तक पूरा ना हो तब तक उसे छोड़ें नहीं, वरना बाद में आपको उसके लिए पछतावा हो सकता है। तो इसलिए इस बात का तो आपको अच्छे से ध्यान रखना होगा। शिक्षा के क्षेत्र में आज का दिन अच्छा है। शिक्षा के लिए आज का दिन बहुत अच्छा कहा जा सकता है। आ, किसी जगह दान करने का अवसर आपको मिल सकता है और कोई भी अगर ऐसा मौका मिलता है दान पुण्य करने का तो ज़रूर करें। अपनी सामर्थ्य के हिसाब से करें, थोड़ा करें लेकिन करें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब बात करेंगे 10 जून के बारे में। 10 जून का दिन आपके लिए कैसा है? अब चंद्रमा सिंह राशि में ही मौजूद हैं और सिंह राशि में जो चंद्रमा है सप्तम भाव में है, जो साझेदारी का भाव भी होता है, तो साझेदारी का कार्य अच्छा है। आज कामकाजी जीवन में आपको अपनी छिपी हुई प्रतिभा को दिखाने का मौका मिल सकता है। आप लोगों को बता सकते हैं कि क्या काम आप बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं। अपने लक्ष्य निर्धारित करें, उन्हें प्राप्त करने के लिए योजनाएं बनाएं, तो आपका जो काम है वो अच्छे से होगा। आप अपने ऑफिस में भी अपनी जो वाक कला है उसका परिचय दे पाएंगे। अपने उच्च अधिकारियों से बात करते समय बहुत कॉन्फिडेंस की ज़रूरत है और जो कॉन्फिडेंस आपके अंदर भी होगा, इसे आप हर तरह की चुनौती को पार पा सकते हैं, अपने लक्ष्य को आसानी से प्राप्त कर सकते हैं।
कड़ी मेहनत की है आपने, उससे काम में सफलता मिलेगी। और मेहनत देखिए जब भी करते हैं बेकार नहीं जाती, तो आज का दिन भी वैसा ही है। व्यस्तता तो रहेगी लेकिन उसका रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा। आमदनी आगे बढ़ेगी और शायद कहीं से बोनस मिले या कहीं पैसा लगा रखा है तो उसकी कीमत बढ़ने की भी खबर आपको मिलेगी, जिसका आप आनंद उठा पाएंगे, क्योंकि आपकी कड़ी मेहनत और आपकी लगन का नतीजा है। रिश्ते बेहतर रहेंगे, रिश्तों में कोई ऐसी परेशानी नहीं दिख रही है और अपने अपनों के साथ काफ़ी अच्छा समय बीतेगा। अपना अच्छा जीवन आज आप देख सकते हैं। इसके अलावा व्यापार को नया मोड़ देने का भी निर्णय ले सकते हैं। अगर आप एक व्यापारी हैं, आप व्यापार करते हैं या साझेदारी में काम करते हैं तो उसको कुछ नया मोड़ देने का सोच सकते हैं, जिससे फ़ायदा भी होगा और धन की स्थिति भी अच्छी होगी। परिवार वालों के साथ रहने के लिए समय निकालेंगे। उनकी सलाह आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगी। उनकी बातों को ध्यान से सुने। आपका मन अध्यात्म की तरफ भी रहेगा। और अगर आपका प्रेमी आपसे खफा है तो संभल कर बोलें, इसका असर वरना आने वाले कल पर पड़ेगा, तो थोड़ा ध्यान रखें। आज नए रिश्ते बनने का भी दिन है। पहली नज़र में प्रेम हो सकता है। विवाहित जोड़ों के लिए बहुत अच्छा दिन रहेगा। शर्माए नहीं, अपने दिल की बातों को आप शेयर कर सकते हैं और जीवन साथी से कुछ आज आप मांग भी सकते हैं, आपकी इच्छा पूरी होगी। तो चीज़ें जो है काफ़ी बेहतर तरीके से आपके लिए आज निर्मित हुई हैं। लकी कलर की बात करूं तो ब्लू कलर आज आपके लिए बहुत लकी रहने वाला है और दोपहर का समय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा लकी रहेगा। उपाय की अगर बात की जाए तो कुछ ना कुछ दान पुण्य ज़रूर करें जो अच्छा है, और अगर गौशाला मिलती है तो वहाँ ज़रूर दान कर सकते हैं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।